गुड मॉर्निंग चिल्ड्रन आज का लेसन है पाठ एक, संगीत की परिभाषा और इसका महत्व। तो संगीत का परिभाषा क्या है यह जानने के लिए हम जानेंगे कि गायन, वादन और नृत्य। इसका मतलब गाना, बजाना और नाचना। नृत्य मतलब वो नाचना होता है। गायन मतलब गाना और वादन मतलब बजाना। मतलब गाने, बजाने और नाचना, ये तीनों जब एक साथ मिला दिए जाते हैं तो संगीत कहलाते हैं। आपने देखा होगा कि अकेले कोई अगर गाना गा रहा है तो वह संगीत नहीं है, या अकेले कोई कोई इंस्ट्रूमेंट बजा रहा है वो भी संगीत नहीं है, और अकेले कोई डांस कर रहा है वो भी संगीत नहीं है। लेकिन जब तीनों चीजें एक साथ मिल जाती हैं तो वही संगीत कहलाता है। अब देखिए, गायन, वादन और नृत्य तीनों में गायन कला सबसे अच्छी मानी गई है, सर्वश्रेष्ठ मानी गई है। क्यों? कि आपने देखा होगा कि जब गायक जैसे गाता है, इंस्ट्रूमेंट प्लेयर या जो बाजा बजाते हैं वो गाना के अनुसार बजाते हैं, और जैसा बाजा बजता है उसी के अकॉर्डिंग डांस भी किया जाता है। उसके बाद है हमारे जीवन में संगीत का क्या महत्व है। तो आपने देखा है कि संगीत साधना से सामाजिक, आध्यात्मिक तथा दैहिक उन्नति होती है। संगीत आदमी गाता बजाता है तो सभी उसको प्यार करते हैं, सामाजिकता बढ़ती है। आध्यात्मिक, वो भगवान का भजन कीर्तन भी अच्छा कर लेता है, भगवान का प्रेयर अच्छा कर लेता है और शरीर से भी तंदुरुस्त रहता है। ऐसा करने के लिए आप भी कोई प्यारा सा गीत जो अपने पेरेंट्स को सुना सकें, तैयार करके और आप उन्हें सुनाएंगे और अपने म्यूजिक की कॉपी में लिखेंगे भी। आज का thank you.